आप अगर यह कहें कि मैं इंडिया जाओंगा इंडिया जाकर सबसे पहले तो गिर आप एक ऐसे कंट्री में जा रहे हैं आपका इतना कद काट हो कि आप जाएं तो लोग आपको हाथों हाथ लें आपको कद काट नहीं आप अपने तोर पे गए आपने जाके हिरो बनने की आपको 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 आपक विए श्राइब शायद ना हो लेकिन बाराल जो भी हो रहा हुआ हम उसको काउंटर नहीं कर रहे हम जो भी हमारे यहाँ पर हो रहा है हम लोगों को मौका दे रहे हैं कि वह उस नेरीटिफ को बिल्ड करें प्राबिली हम प्रमोट नहीं कर रहे इसको टेर्रिस्म को हम प्रमोट नहीं कर रहे इंतहा पसंदी को लेकिन हम अंचे को खत्म करने के लिए भी कुछ नहीं कर रहे है। इंडिया को नुक्सान नहीं है हम बच्छे थे आज से पांच साल पहले तक हमारा सबसे इवन इंडिया के साथ पहले तो सिंपल सा क्वेस्टन ये बताएं आपको लगता है इस्टम जो हमारे रिलेशन है अपने इर्दगिर जितने भी नेवरिंग कंट्रियों के साथ बेहतर है या नहीं बेहतर फिर मैं आगे मजीड करेंट्रम्नीशन साथ है तो अब ही तो बिलकुल भी बेहतर नहीं है बिलकुल भी अच्छे रिलेशनस नहीं है किसी बी कंट्री के शारद घींटृय को इसी मंत की चार तरीकों100 को ब्लावल बुटो साब जो के हमारे foreign minister है वो इंडिया के visit पे गे वहां पे उन्होंने SEO की meeting अटेंड की वहां पे काफी ज्यादा उन्हें क्रिटिसाइज किया उनकी statement को ले किसी ने G20 की meeting के बारे में पूछा जो कश्मीर में होने वाली है तो उन्होंने कहा कि हम ऐसा जवाब देंगे कि दुनिया देखेगी या दुनिया याद रखेगी आप ये बताएं कि हम इंडिया के अगर बात करें relation बेहतर करने चाहिए या इस तरीके से statement देनी चाहिए और secondly कि हम इस position में हैं कि हम ऐसा कोई भी जवाब दे सकें या इवन इकनोमिकल सिचुएशन चल रही है हम डिफॉल्ट की तरफ जा रहे हैं बलके यह कहना भी गलत नहीं होगा कि आलमोस्ट कर चुके हैं तो बिल्कुल भी इस तरह की स्रेटमेंट तो नहीं देनी शाहिए बिल्कुल नहीं देने शाहिए बलके हमें इस वकट बेहतर सिचुएशन की तरफ आने के लिए कोई न कोई स्टेजिकल प्लैंज कोई हमें एक्जेकली एक्जेकली सारी चीज मैटर करते हैं कि आप एकनॉमिकली कहां खड़ें ये तो आप देखें घरों में या फैमिलिस में भी ऐसा होता है कि एक गर में सब्सक्राइब चार लोग रहते हैं और दो लोग फिरेंशली तोर पर बहुत अच्छे नहीं तो तालुकाद होने के अच्छे होते दुनिया के मार्कीट है चाइना हमसे तब तक गेन कर रहा है तब तक हमारे साथ है जब तक पाकिस्तान उसके सारे चीज़े परचेज कर रहा हैं उसको एकनॉमिकली हम लोग फायदा दे रहे हैं अगर हम एकनॉमिकली बहुत बेतर हो जाएंगे इंडिया जितनी हमारी मार गुर्मिक पावर है सम्टइम्ज आपको अपने यह चीज भी रखनी पड़ती है और चुके अगर आपके पास यह नहीं होता तो प्रॉबिली हमारे हालात अब दो तीन कंट्रीज ऐसे हैं एक सौडिया है एक रान और एक पाकिस्तान है जिनको ऐसा कोई थ्रेट नहीं है और थ्रेट हो भी तो लोग इस तरह नहीं करते हैं चुके आप एक आटॉमिक पावर है अटॉमिक पावर का बेनिफिट है बहुत ज्यादा बेनिफिट है लेकिन अटॉमिक पावर की वज़े से शायद हम लोग उतना एकसल नहीं कर सके जितना हमें करना चाहिए था प्रॉबबली हमारे एकॉनमी बेटर होती तो हमें ये धंकिया देने की जुरूती पेश न बनाने के पैसे नहीं है आपके पास जहाज उडाने के लिए जैसे भी बाजवा साब के लास घामीद मिये साब ने कुछ स्टेट्मेंट दिया था नसीम जारा के शो में कि हमारे पास टैंक चलाने के लिए फ्यूल नहीं है तो आप अप अटोमिक पावर हों भी लेकिन करेंगा इनके साथ अभी बिसिकली हमारी जो पॉलिटिकल सिचुएशन है जो इस वकत इंस्टेबिलेटी है पॉलिटीकली स्पेशली और हालात बुरे से बुरे होते जा रहे हैं तो बजाए इसके के हम इस तरह की चीजें करें जिसे मजीद हालात बुरे हो बैतरी की तरफ तो हमें पॉजिटिव एटिट्यूट रखना चाहिए और वही के बैतर पॉलिशी बनाएं ताके हम डिफॉल्ट की तरफ जाने के बजाए बैतरी की तरफ पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होगी तो सब कुछ बैतर होगा अगर आपके कंट्री में पॉलिटिकल स्टेबिलिट नहीं होगी तो कोई आपके साथ रिलेश्चिप नहीं रखेगा अगर बिलावल बुटो साथ इंडिया गए हैं और उनकी किसी वजीर खारजा के साथ एक बड़ी अच्छी टर्म्स बन जाते हैं और उनको भी पता नहीं है कि अगले छे में इन्हें में बिलावल बुटो स मेरा के काम करेंगे एकाउंटेबिलिटी होगी तो सब कुछ बेहतर होगा यह बड़ी अथेंटिक बात है कि देखें जब तक लेट्स पोज अगर हम इंडिया के विजट पे के बलावल बुटो साथ वहां पे कोई डील हो भी जाती या करने की कोई बात भी होती इंडिया सबस्केर के लिए विजए रहें तो इनके पीछे जो इन्हें हैं जो अदारे इन्हें चलारे हैं इंटरनेशनल पावर्श हैं या भी अब इसमयरे मिनिस्टर रहते है आप इस बास से अगरी करते हैं या ने टोटली एगर हर किसी को अपनी डुमेन में रह के काम करना चाहिए और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी में जो भी एक पार्टी आएगी उसको अपनी टरम कमस कम पांच साल के लिए हो वो अपनी फॉररन मिनिस्ट्री चलाएं उनके पच्छे थे आज से पांच साल पहले तक हमारा सबसे बढ़ा ना रहो था पाकिसान जिंदाबाद और अब पाकिस्तान से जिंदाबाग सो बाद करते हैं हमें कहा यह जाता है कि पाकिस्तान में मेजोरिटी यूथ की है अल्मोस 53 परसंट आई इसके राउंड बोट है ठीक प्रेवल से चीज आएगा जब आपके अगें सारे इधारे चेंज होंगे और आप देखे सबसे बड़ी चीज कि आपके जितने लोग यहां पर सीएसे करते हैं यह चीज वैसे देखने को बड़ी अच्छी लगती है सुनने को एक घर घर की छे बेटियों ने या छे बेट सबसे बड़ा जो इशू है ना हमारा सिस्टम वो स्पोर्ट कर रहा होता है उन्हीं लोगों को जो सिस्टम के आला एकार सिस्टम के अंदर होते हैं तब तक चीज नहीं होगा तब तक चीज़ें नहीं होगा ग्रासूट लैवल से चेंजिंग का मतलब यह है पुलिटिकल कि जब हमारे बात हुई कि हम गवर्मेंट इदारों में और प्राइवेट स्कूलों में एक ही से लेबस लाएंगे चीज़ें महां से स्टार्ट हूंगे अगर आप पंजाबी निवस्टियों में पढ़ने हैं और मेरे पास लंज के डिग्री होगी तो प्रैफरेबल लंज वाला होगा पंजाब इनयाश्टी वाला नहीं होगा पंजाब इनयुष्टि वाला प्रसंट चाहे कैपि बल ज्यादा हो लेकिन विकाज उसके पास वह सूटिट बूट्टिट चीज़ेBox नहीं है नहीं है इसके राइफरेंस नहीं है सो हमारे ग्रासूट लेवल से करेंगी उन्होंने स्रेटमेंट दिया लास में पर पूछूंगा जो स्रेटमेंट का आपको बताया यहा पाकिस्टान में आखिया उन्होंने उसकी फिर जस्टिफिकेशन ऐसे दिए जया कि मेरा कहने की कोशिश की के पाकिस्तान में आऊंगा तो पता चलेगा के जिब लावल बूटो साब इंडिया के इंडिया में जा के ललकार के आगे वहां पे ये ये चीजें मतलब हमारे यहां पे कंसेप्ट है यार अगर ललकार ने की बात है इंडियन्स कभी पाकिस्तान नहीं आए यपाना अगर बेक्षेश कर्षे याम केँए तो आपको दूससे बारे है अगरभा में ने स्कारिक भी afterwards मारे वुद स्पार वाई पर बारे हैं वहां पर वाहाइज के बैठाना कर्षेशाइब आ आप अपने तोर पे गए आपने जाके हिरोब बनने की कोशिश की और आपना काम हो के आगए आपने तो इज़त करवाई सो करवाई आपने हमारे भी बीज़ती करवाई दुनिया में आप इंडिया से अच्छे तालुकात रखे होने चाहिए बराबरी की सथा पे होने कि आप अपना काड़ बनाने को आप दुनिया में शोग करने के लिए का आई एम सम्धिंग मैं एक वजिरेकार्ज हो इंडिया गया तो आपने कुछ भी नहीं किया वालों को ललकार के आगया उनके यानि हीरो हमें बनने का शोग है कि हम युनाइटीड नेशन में गे और वहंपे हमने वह फार दिया बील फार दिया हम इंडिया कि इंडिया में ललकार के कि आगे हमने यह कर दिया जब कि पूरी दुनिया में इस चीजिक nessa हम समझते हों कि बड़ा बहादर लीडर है दुनिया क्या देख रही है दुनिया हमेरे परस्पेक्टिव को कैसे समझ रही है लेंगविज मैटर करती है आप वो कहते हैं कि खिलाओ सोने का नवाल और देखो शेयर की आंग से अगर आप में वो कैपेबिलिटी हो कि आप बात करे और लोग उसको भाय करें आपको इंडिया जाने की ज़ुरूट ने या ऐसे धंकिया खाने की ज़ुरूट नहीं है आप मतलब सिंपल यह कह सकते हैं कि मतलब अगर आप कुछ करेंगे तो हम देखना है इस इस इंपॉर्टन्त इतना से कुछ काफी होता है आपने ये बात की कि इंडिया वाले वहां भी बैठके एक नेरिटिव पूरी दुनिया को बना के दे रहे हैं कि जी पाकिस्तान टेररिजम को पर्मोट कर रहा है या पाकिस्तान में टेररिस्ट ग्रूप मुजूद है तो युनाइटिड नेशन्स की रिपोर्ट के मताबिक पाकिस्तान में क्या टेररिस्ट ग्रूप मुजूद नहीं है क्या आपके ख्याल के मताबिक मतलब पाकिस्तानी जो पबलीक है पाकिस्तानी एजूकेटिड यूथ है उसके मताबिक पाकिस्तान में टेर्रिजम इस टेम मुझूद है या नहीं? यार पाकिस्तान में टेर्रिजम है और टेर्रिजम बड़े ग्रासूट लेवल पर है सबसे बड़ी ग्रासूर्ट लेवल पर ये देखें कि आप महीना एक डेड़ माह पहले कि आपको बात बताता हूँ हम मुगलपुरा के एरिया में रहते हैं मेरे मामों की डैथ हुई और उनका नाम था सहीद अमजजली शाह वो जिस महले में रहते हैं जिस महले में मसाजिद में नमाजें पढ़ते थे बच्चे वहाँ पर गए उनके एलान करवाने के लिए कि आप एलान करदें कि उनकी डैथ होगी और इमाम साब ने नाम सुनके एलान करने से इंकार कर दिया एलान करने से मतलब के इंकार कर दिया कि उनका हमारे फिरके से तालुक नहीं है वो शायद एले तशेयोस हैं तो हम इंकार नहीं करेंगे एलान नहीं करेंगे उनने इंकार कर दिया अच्छा उसके उपर फिर उन से बच्चों ने थोड़ा सा वीडियो बना ला फेस्बूक पे लगा लिए उसके उपर वो मौलवी साहब ने और यह मैं आपको लिटरली मेरे पास इसकी वीडियो पड़ी में यह पूरा केस है मौलवी साहब ने थाने में करवा दिया कि बच्चों ने तो इने साहबा की है उसके उपर फिर सब लोग गए और सब लोग उने जाके वहां से मौलवी साहब से माफी मांगी डॉक्मेंटेड वीडियो यह बच्चों ने जाके जो कहले तशियों के हैं एले तशियों के बच्चे हैं जो बहर हाले मसलख की एक तलाफ है चोदा सो साल से और उनने वहां पर जा के उनके कहने के ऊपर सहाबा कराम जिनदाबाद उनके नाम लेकर नारे लगाये तब जा के बाद रफा दफा हुई अभी दो तीन दिन पहले मरदान में जो केपी के में वाकिया हुआ कि अन्होंने सर्फ एक परसर ने कहा कि मैं उसकी इस तरह इज़त करता हूँ और उसको मार दिया ये देशत गर्दी की बहुत चोटी चोटी एक्जेम्पल्स है अच्छा इसके बाद है क्या कि आपने स्टेट ने क्या किया स्टेट ने कुछ नहीं किया स्टेट इससी से डरती है कि आप किसी एक फिरके को पराड डालेंगे अभी इस वकत हमारी साथ रिज़ी साब का पॉलिटिकल इस पाकिस्तान के अंदर गेन क्या है स्टेट इसके अच्छा इसके अच्छा इसके पार्टी के लीडर है जिसको हमने खुद बनाया वै हमने बनाया था कि जब हमें दिल करेगा हम उसको ठालेंगे और अब साथ रिज़ी साब एक ख्रैट है वो नहीं हो सकते तो हम पिसको सम्टाइम्स चूंके यह हमें सूट करती है अपने मकासित के लहें हमें इनको यूट बनाते हैं और फिर दो सो साल उन गुरॉप को हमें बुगतना पड़ता है इनों ने बताया कि अब इस तरीके से जैसे अगर फिर्का वारियत होगी एक दूसरे सिखलाफ होंगे तो हम तो दुनिया को जाके यह कहते हैं कि हमारे यहां पर मिनारिटीज बहुत सेव हैं हम तो अपस में इस तरीके से शीया सुनी है हम लोग सेव नहीं है और अगें यह हम इन में से किसी के भी मेंन स्ट्रीम लोगों को पकड़ के आप सजा नही दे सकते हैं चुके हमें यह लोग चाहिए हमें अपने परसनल गेंज के लिए यह लोग चाहिए हमें पुलिटिकल यूज के लिए यह लोग चाहिए हमें अफगानिस्तान में बेजने के लिए यह लोग चाहिए कश्मीर बेजने के लिए यह लोग चाहिए हम लोग खुद साथ तसाज़ा को उन्हें मार दिया इसी फिरका वारित का करके and no one matter आप किसी मेंस्ट्रीम मीडिया को पर उसकी बात नहीं आई और हमने अभी आप देखें कुछ अला करे किसी को भी इला तला ऐसी शादत ना दे या किसी के भी नाहक जान नहीं जानी चाहिए लेकिन अगर कोई भी हमारा कोई इदारे का कोई परसन मरेगा तो मेंस्ट्रीम चैनल्स को अपर हेडलाइन्स आएंगी जो शहीद किये गए हैं यह मर जाओंगा यह मर जाएगा आप मर जाएंगे no one but care हमें उठा लिया जाएगा सर मैं अब बताओं उन्हें शहीद कहा जाएगा और इवन हमारे मेंसे कर कुछ होगा तो यह कहा जाएगा गुस्ता ही अल्ला माफ करे मैं मतलब यह कि ऐसी बातें करते भी थोड़ा डार लगता है हमारे उपर टैगल का दिया जाएगा लेकिन अब जरुरत है कि हमें बात खुल के करने की जरुरत है यह पाकिस्तान की बेहतरी के लिए यह मेरी बेहतरी है इनकी बेहतरी नहीं अगर यह बात करें पाकिस्तान के लिए इनकी महबत है चेंज चाहते हैं इसलिए बात करें मैं बात कर रहा हूँ पाकिस्तान में चेंज चाहता हूँ, हम दुनिया को जाके कहते हैं, जी फलस्तीन में ये हो गया, बर्मा में ये हो गया, कश्मीर में ये हो गया, पाकिस्तान में क्या हो रहा है, के पीके में, बलोचीस्तान में क्या हो रहा है, सिंध में, लाहोर में क्या हो रहा है, ये चीज हो शायद ना हो लेकिन बाराल जो भी ओर हम उसे सही तरी कैसे कोप नहीं कर रहे हुम उसको काउंटर नहीं कर रहे हम जो भी हमारे यह बहुत नहीं हो रहे हम लोगों को मौका दे eres mache के वह मौर्स काश्राइटों कर रहे हैं तर्रइशम Yellow को आशी बातरूं के बातों के विपर डिसकेशन की जिनो demonstrating को आम पाकिस्तानी रिने से ही डरता है लेकिन उन्में की जब तक हम बोलेंगे नहीं पाकिस्तान में चेंज नहीं आएते रहेगा। लेकिन परक्यों के लिए प्रैक्टिकली कोई सब्सक्राइब करते हैं किया, मैं स्टूरिटंट हूं किश यूनिवर्सटी में किया सब्यांक जीस इनवेस्ट। पाकिस्तान की मुझूदा कंडिशन की अगर बात करें और इस कंडिशन में अपने नेबर कंट्री खास तूर पे इंडिया और अफगानिस्तान के साथ रिलेशन की बात करें पहले तो मुझे बताएं आपको क्या लगता है कि रिलेशन हमारे बेहतर है या नहीं है जि यह देख हम जब हम देख लेते हैं पॉलिटिकल स्टान्स पाकिस्तान को पिलिटिकल स्टान्स इंडिया और अफघवनिसान का तो यह बहतर नहीं है अधिक्ष क्याहले में जो अभी रिसन्ट रीवरुशन आया अफघवनिसान के अंदर और इंडे के साट जो क्लेश है सबसे यह इंडिपेंडेंट हुए बेहतर नहीं है बेहतर नहीं है रिसनली ब्लावल बुटो दो दिन के विजट के लिए इंडिया के आपको इसा जो आप देंगे के दुनिया याद रखी मलब एक थ्रेट टाइप हुआ जो बाद में उन्होंने क्लियर किया कि दंकी नहीं देनी चाहिए थी सेकिनली कि ऐसी स्टेट मेंट का इंडिया को कोई नुकसान हो गया जहां तक मेरा ख्याल है जहां तक मैंने पड़ा है उसमें देखा जाए तो परखिसान के कोई इंडिपेंडन्ट पॉलिसी नहीं है यह हमेशे से रही है दूसरे कि स्टेट के अंडर र जिन लोगों से पूछा सब यही कह रहें कि वह ऐसी स्टेटमेंट अगर दी है तो नहीं देनी चाहिए थी तो आप पाकिस्तान के लोगों को मुझे इन्हें रिप्रेजेंट करने वहां पे कहे थे आपने अगर यह स्टेटमेंट दी है तो थोड़ा सोचने की जुरूत है यह बताएं कि इससे इंडिया को कोई फरक पड़ा है ने इस में अपना पॉइंट आफ यह शेयर करना चाहता हूं कि इंडिया इस वोगत एक इमर्जिंग अकॉनमी है उस पर कोई इस तरह के स्टेट को नुकसार नहीं आपने बोला कि पाकिस्तान हमेशा जो पॉलिसी रही है किसी दूसरे कंट्री त्टि के कहने पे पॉलीसी स्टेबल रहा हैं ८सμय किसि से उदार ले ले लよね तो जो है वो जी सब्सक्राइब करते हैं आपने लेता हूं अपने पाकिस्तान के लिए लेकिन ऐसा नहीं होगा अब देखो long term production के लिए हम अबरी रिमिडी के सोच्छते हैं तो long term production के लिए हम यह करना पड़ेगा कि काम करना पड़ेगा जब कॉलाने के लिए फिर आपको अंधर इंडस्ट्राइशन को को स्टेबल करने के लिए आपको नो अपको पुलंट करने के लिए आपको इनफेंटर्थी चाहिए मैंने बोला foreign investor तो foreign investor यहां से यहां पे आने से डरते हैं यहां पे बिजनस इवन यहां पर जो मजोत थे आल लेडी उसकी एक वजा कि इनके पॉलने कि प्रों कर रहें की देखो हर चीज़ पॉलिशी पे अधरो टी हां और बास ऐसे वीडियो बनाते रहेंगे कोई चेंज आएगा आपको लगते आने वाले पांच साल दास साल में कोई चेंज आने की उमीद है जैसे देखें मैं यह चीज गरंटी से कह सकता हूं कि जो एजुकेटिड यूथ है पाकिसान की कहीं ना कहीं आप सोच उनकी बदल र लेते हैं क्योंकि हम इतने जो अना बर्डेन के शिकार हैं अल्रेडी तो फिफ्टी यह आप यह कह रहे हैं कि हम डार्क उसके लिए आप देखो अपनी पूरी एकानिमी आपके सारे लॉंस आपके मींसा प्रोडेक्शन आपकी बेसिक रूड लेवल से आपको जाना पड़ का सिkrä हें और रिलेशन बेहतर करें और हम पिर जाकर दमकियां तें यद्स आ हैं किवह एसा चाएं मैं चीज यहिइक के रहा हमें चाहिए रहां का दा का दालकता है मा की लिए हमार से लड़ाई ही हमारा मसला है लाडाई मस로 का हल नहीं है जमीनी मसलों का हल निकालो खुदाई fan का हल नहीं है जो मसाल का हल हम निकाल सकते हैं हमें चाहेए कि वो टेبلटाक के जरी amendments के मसाल का हल निकाले और इसका हल हो सकता है क्यों नहों हो सगता है अब आप दुनिया की तारीक को उठाके देख ले बड़ी बड़ी जंगे जंग आजीम अवल होई दूइम होई सही है यूरप की अगर बात करें आपस में जंगे होई है आप तो उनके बार्डर फ्री ट्रेड हो रही है बड़े सिस्टम है के एक ट्रेन से या पता नहीं के करेंशी है तो इन जीजों हमें कुछ सिखना होगा तारीक से लेकिन हमें तो